प्रेस्प्राइब चैनल और प्रेस्ट पैल आइकन फॉर फूचर अपडेट्स असलाम लेकूं फ्रेंड्स वेलकम टू गनीन्स किच्छन आज मैं आपके साथ मतन पाई की रेसिपी शुचर करूंगी तो चैनले आप में रेसिपी की तरफ चलते हैं पहले मैं आपको इसके इंग्रीडियंट्स पता देती हूं पाय आपको चाहिए आठ ओयल हाफ कप जॉल्ट टेस्ट चंजर कालिक पेस्ट 3 टेबल स्पून अनियन्स 3 मीडियम साइज हल्दी हाफ टी स्पून रचली पाउडर 1 टी स्पून जीरा 1 टी स्पून कोरियंडर पाउडर 1 टी स्पून लॉंग आप ले लिजे एक दार्ट चीनी 1 इंच का तुकर आपको चाहिए तापकाली मिर्चन दस चाहिए दही आपको चाहिए एक कप पानी आपको चाहिए 4 गलास पानी का मैं आपको बता दूं कि आपने किस तरह से इसके अंदर एड़ करना है तो चलें इसको बनाते है पहले आपने दो ग्लास पानी में प्यास डालना है और साबत काली मर्चे डाल देनी है फिर आपने इसके इंदर नसन अद्रक का पेस डाल देना है और सारे स्पाइसे इसके इंदर एड़ कर देने है अब आपने इसके इंदर पाय डाल देने है और आपने इस के इंदर ओयल एट कर देना है अब जी आपने इस के इंदर दही डाल देनी है और ट्रेश्टर कुकर को 15 मिनट के लिए कवर करना है 15 मिनट के बाद आपने इसको जब पाई गल जाएंगे तो आपने इसको भूनना है और भूनने के बाद आपने इसको दो गलास पानी एट करना है इसके अंदर और साथ ही आपने गरम मसाला डाल देना है अब आपने सर्फ करने के टाइम पर भी गरम मसाला डालना है और गरम गरम नान के साथ आप इससे सर्फ करें if you like the recipe please comment below